दुर्भाग्य से कश्मीर से कन्याकुमारी तक परिवारवादी पार्टियों, परिवार की पार्टियों, इसका जो जाल नजर आ रहा है, जरा नजर कीजिए, कश्मीर से कन्याकुमारी तक फैमिली पार्टियां, ये पार्टियों का जाल लोकतंत्र के लिए खतरा बनता जा रहा है। दुर्भाग्य से देश की एक राष्ट्रीय स्तर की पार्टी, अनेक दशकों तक देश में नेतृत्व करने वाली पार्टी, वो भी एक परिवार के चुंगाल में फंस गई है।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। हम बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर की। जम्मू और कश्मीर में जिस तरह से जो ये पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस और फारूक अब्दुल्ला, Mehbooba Mufti और उमर अब्दुल्ला सहित तमाम जो नेता और अलगाववादी नेता जो इकट्ठा होकर के इन्होंने एक गुपकार समिति बना रखी है। उस गुपकार समिति में इस तरह से कुख्यात फैसले ये लेते हैं जिसमें कि पूरा का पूरा देश विरोधी बातें होती हैं, देश के संविधान को चुनौती देने वाली बातें होती हैं। इसमें ये लोग जो है फारूक अब्दुल्ला अध्यक्ष हैं, Mehbooba Mufti उपाध्यक्ष हैं। ये लोग इस तरह की फैसले ले रहे हैं कि हम दोबारा से जो धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को फिर से दोबारा से जो है राज्य में लागू करेंगे। और इस टाइप में जो इस तरह से जो bharatiya janata party का विरोध करते करते वो देश के अगेंस्ट इस तरह से बातें करते हैं, जिसका मैसेज जो है पाकिस्तान जाता है, जिसका उदाहरण पाकिस्तान सेट करता है और वहाँ से जो है उनके हौसले अफजाई होते हैं। और ये इस तरह से भी बातें करते हैं। फारूक अब्दुल्ला जिस तरह से बोले कि हम धारा तीन सौ सत्तर को दोबारा बहाल करने के चीन की सहायता लेंगे, और जिस तरह से अभी हमारे जो सैनिक जो पाकिस्तान के जो मनसूबों को नाकामयाब कर रही है और वहाँ पे प्रचंड अपना जो है प्रहार कर रही थे, उसको वहाँ की चिंता लगी हुई है कि वहाँ पर समझौता होना चाहिए और बातचीत होनी चाहिए पाकिस्तान के जो कारनामों पे, जो वो वहाँ पे बराबर करता जा रहा है, जिसने कि हमारे दिवाली के मौके पर जो है वहाँ पे सीज फायर किया। इस तरह से gupkar committee में जिस तरह से जो फैसले लिए जा रहे हैं उसमें छह दलों का जो है मिश्रण है, छह दलों का जो है दल मिले हुए हैं। उसमें मुख्य रूप से जो है देश को सबसे ज़्यादा नेतृत्व करने वाली जो पार्टी है congress party. Congress party भी इस गुपकार में समित शामिल हो गई है, जिस गुपकार को जो है अलगाववादी लोग जो है डील करते हैं, जो कि कुख्यात जो है देश विरोधी बातें करते हैं। वहां पर इससे पहले ले, ले हिल डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव हुए थे, जिसमें उनको bharatiya janata party को प्रचंड बहुमत मिला था। अब डीसीसी के चुनाव होने वाले हैं और इसलिए ये गुपकार समिति के जो लोग बौखला गए हैं और अब ये अनाप शनाप बातें कर रहे हैं, देश तोड़ने वाली बातें करते हैं, झंडा नहीं उठाने, तिरंगा झंडा नहीं उठाने वाली बात कर रहे हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं Jammu Kashmir मामलों के जानकार और Jammu Kashmir का विशेष अध्ययन है आपका, हमारे साथ जुड़ रहे हैं श्री Pawan Tyagi जी। Pawan Tyagi जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। सर बताइएगा, जिस तरह से ये gupkar committee वाले जो अनाप शनाप फैसले लेते हैं और इन्होंने अपना गुपकार में जो है एक संगठन बना रखा, ये इस तरह के जो फैसले लेते हैं जो देश को जो है नागवार गुजरता है, देश के लोग जो है जो जिसको पसंद नहीं करते हैं, ये फिर से उठ गए। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें कांग्रेस जो है मिल गई है, जो कि जिसने कि सबसे ज़्यादा देश में शासन किया और जिनके कारनामों से जो है ये नासूर बनी हुई थी दी 370, धारा 370, उसको आज जो है रिमूव करके वहाँ पर एक स्वच्छ प्रशासन अब चल रहा है। तो आप क्या कहेंगे ये gupkar committee के लोगों को, जो फारूक अब्दुल्ला और Mehbooba Mufti, उमर अब्दुल्ला, तमाम लोगों को क्या कहेंगे आप?
देखिए, जो जम्मू और कश्मीर है इसको भारत का मुकुट कहते हैं। क्या कभी आपने सुना है कि एक मुकुट को किसी व्यक्ति से अलग रख दें तो उसकी कोई वैल्यू है? मुकुट सर पे ही अच्छा लगता है और सर के ही लिए बनता है। ये तीन देश आज़ादी के बाद टेम्परेरी तौर पर धारा 370 और 35 से लगाई गई थी। कांग्रेस को इसको अगले 3-4 साल में हटा देना था, लेकिन कांग्रेस ने अपनी तुष्टिकरण की नीतियों के कारण उसको लगातार बनाए रखा 70 साल तक, जिसके कारण जम्मू और कश्मीर बाकी देश से अलग थलग रहा और अलगाववाद वहां पनपता रहा। पाकिस्तान के आतंकवादी वहां पैर पसारते रहे, घर घर में वहां इसी तरह आतंकवादियों की घुसपैठ हुई, जिसके कारण वो देश से अलग थलग होकर उसका डेवलपमेंट भी उस तरह नहीं हो पाया, लोगों को रोजगार भी नहीं मिल पाया, वहाँ शिक्षा का स्तर उतना नहीं रहा और इसके कारण वहाँ लोगों में आक्रोश भी था। मोदी सरकार ने ये आकर के धारा 370 35 से हटाया, जो एक बहुत ऐतिहासिक और साहसिक कदम था। अब ये जो नेता हैं, ये पीडीपी हो गई, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो गई और ये कांग्रेस भी साथ में, इनकी असल में दाल रोटी इसी से चल रही थी कि ये पाकिस्तान का प्रायोजित जो आतंकवाद है उनको वहां बढ़ावा दें, फिर जम्मू और कश्मीर के लोगों को भड़काएं और ये कहें कि भारत तो आपका ध्यान ही नहीं दे रहा है, बाकी भारत तो आपसे अलग है और आपका निशान अलग है, आपका विधान अलग है, भारत हमारा देश नहीं है। इन्होंने हमेशा अलगाववाद की नीति अपनाई और कश्मीरियों को कभी भी मूल धारा में मिलने नहीं दिया। मोदी जी ने जब से धारा 370 35 से हटाई है, उसके बाद अब ये पूरा एक देश हो चुका है, एक निशान एक विधान हो गया है, जो इस देश की रिक्वायरमेंट थी और हर देशभक्त की पुकार थी। भाजपा तो पिछले 70 साल से ये अभियान चला रही थी, जिसके लिए बलिदान भी दिया। श्यामा प्रसाद मुखर्जी का बलिदान उसके लिए हुआ, सैकड़ों कार्यकर्ता है और हमारे मोदी जी भी वहां झंडा फहराने के लिए गए। तो एक सपना था हर भारतवासी का कि ये धारा 370 और 35 से हटे, आतंकवाद वहां से हटे और मूल धारा में कश्मीर मिल जाए, ताकि एक ही देश हो जाए, ये दो तरह का विधान नहीं चले। लेकिन ये जो कुछ राजनीतिक दल हैं जिनका जिक्र मोदी जी ने भी अभी पिछले दिनों किया और उन्होंने कहा ये परिवार की पार्टियां, मोदी जी ने अपने उद्बोधन में जिक्र किया इनका कि ये कुछ परिवार की पार्टियां हैं। अब मैं, जब आप देखिए बिहार का चुनाव जीत करके कार्यकर्ता उत्साह में थे, मोदी जी ने केंद्रीय कार्यालय delhi में उद्बोधन अपने कार्यकर्ताओं को किया और उस समय उन्होंने ये लाइन बोली थी कि ये जो परिवार की पार्टियां हैं ये बहुत ही खतरनाक हैं देश के लिए, ये खतरा है देश के लिए। और इनका है क्या कि परिवार है। आप Mehbooba Mufti देख लीजिए, एक परिवार, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस का फारूक अब्दुल्ला देखिए, एक परिवार, कांग्रेस एक परिवार। और ये जो परिवारवाद है, इनकी दाल रोटी इसी से चलती है कि यहां जातिवाद में लोगों को लड़ाओ, धर्म के नाम पे लड़ाओ। और ये खतरनाक खेल कश्मीर में Mehbooba Mufti और नेशनल कॉन्फ्रेंस तो ये कर रहे हैं कि ये पाकिस्तान का पक्ष लेते हैं। अगर बॉर्डर पर हमारे दोनों तरफ के सैनिकों की गोलाबारी चलती है जिसमें सीज फायर का वायलेशन पाकिस्तान करता है, लेकिन उस पर जब दोनों तरफ के सैनिक मारे जाते हैं तो Mehbooba Mufti को पाकिस्तान के मारे जाने का दुख ज्यादा है। क्यों भाई? खाते इस देश का हो, रहते इस देश में हो और रोते पाकिस्तान के लिए हो। ये गद्दारी है देश के साथ। और इसी तरह ये जो इन्होंने गुपकार घोषणा करी है, गुपकार घोषणा पत्र जारी किया है, gupkar committee जो बनाई है, ये इसीलिए बनाई कि एक दूसरे से विचारधारा इनकी मिलती नहीं है। कभी चुनाव में ये एक दूसरे के सामने ही खड़े हुए हैं, साथ नहीं हुए। कांग्रेस, पीडीपी और ये नेशनल कॉन्फ्रेंस, तीनों दल एक दूसरे के दुश्मन। लेकिन पहली बार धारा 370 और 35 ए वापसी लाने के नाम पर ये एक हो गए। गुपकार जो समिति है उसका जो घोषणा पत्र है क्या है कि हम धारा 370 और 35 ए को वापस लागू करेंगे, इसके लिए चाहे हमें चीन की मदद भी क्यों ना लेनी पड़े। ये कैसा बयान है? ये किस बात की तैयारी है? और इस बात को लेकर के ये ग्रामीण अंचल के जो चुनाव होने हैं, जिसका आपने अभी जिक्र किया कि वो 8 चरणों में चुनाव हैं डीसीसी के, तो ये क्या सोच रहे हैं कि इसमें ज्यादा से ज्यादा सीटें हमारी आ जाएं, तो तीनों मिलकर के लड़ेंगे दल, तो और भी कई दल इसमें मिले हुए हैं, तो ये सोचते हैं कि ज्यादातर क्षेत्रों पर हमारा कब्जा हो जाए, ग्राम प्रधानी पर हमारा कब्जा हो जाए, क्योंकि अब आप जानते हैं कि भारत में एक कानून है जो केंद्र सरकार कर रही है कि जितने भी विकास के कार्य हैं वो ग्राम प्रधान के जरिए हो रहे हैं, सारी ताकतें ग्राम प्रधान को दे दी गई है, संवैधानिक ताकतें उसको दी गई है। तो ये सोचते हैं कि जो ग्राम प्रधान चुने जाएंगे उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रतिनिधित्व हमारी पार्टियों का हो और कोई भी ऐसी पार्टी ना आ पाए जो भाजपा को सपोर्ट करे। और इसलिए Mehbooba Mufti और ये जो फारूक अब्दुल्ला हैं, ये तो गुपकार समिति की बैठक में खुला बोलते हैं कि हमारा तो भाजपा से विरोध है, लेकिन ये एक बात बोलते हैं कि हमारा विरोध भाजपा से है, देश से नहीं है। लेकिन ये गलत बोल रहे हैं, ये बरगला रहे हैं देश को। इनका भाजपा से विरोध नहीं है, ये देश विरोधी गतिविधि में लिप्त हैं। नहीं तो ऐसी बात नहीं बोलते कि हम धारा 370 और 35 ए को वापस लाएंगे। ऐसा कोई कैसे बोल सकता है? अगर केंद्र सरकार कोई डिसीजन लेती है, दोनों सदनों से उसको पास किया जाता है और आप बोल रहे हो कि हम उसको हटाएंगे, सॉरी वापस लाएंगे, कैसे? तो Mehbooba Mufti बोलती है चाहे हमें चीन की मदद लेनी पड़े। फारूक अब्दुल्ला भी बोलते हैं चीन की मदद क्यों ना ले। बाद में वो पलट गए जब उनकी निंदा हुई इस बारे में लेकर, लेकिन वो कह रहे मेरा मतलब ये तो नहीं था। अरे और तुम्हारा क्या मतलब था? मोदी जी से आप कैसे भिड़ोगे? इस केंद्र सरकार ने जिन्होंने दोनों सदनों से पास कर दिया और ये हटा दिया, उसको वापस कैसे लगाओगे भाई? तो आप कह रहे हो कि हम मोदी सरकार को ही हटा देंगे, कैसे हटा दोगे भाई? तुम, तुम कहां तुम्हारा आधार है? जम्मू और कश्मीर में भी अगर तुम्हारा आधार होता तो लेह लद्दाख का जो अभी चुनाव हुआ है पिछले दिनों, जो हिल डेवलपमेंट काउंसिल का, उसमें आपको कितनी सीट मिली? गिनती की 2-3 सीट, कोई पूछा नहीं आपको। 15 से ज्यादा सीट तो भाजपा को मिली है वहां और उसके अलायंस को। तो आपको नकार दिया वहां के लोगों ने कि आप जिनका अभी तक दम भरते थे कि हम यहां के नेता हैं, लेह और लद्दाख में भी हमारी सरकार चलती है, आपको तो नकार दिया। क्योंकि लोग ये जान रहे हैं कि ये अभी तक हमको बहकाकर केवल बंदूक थमा रहे थे, हमारे हाथ में पत्थर दे रहे थे, हमें रोजगार तो दे नहीं पाए पिछले 70 साल में। अरे 70 साल से शासन कश्मीर में किसका था? जम्मू और कश्मीर में अदल बदल के इन्हीं तीन पार्टियों का तो शासन रहा है। कांग्रेस का साथ रहा, फिर चाहे इसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस का साथ रहा, चाहे जो है इसमें पीडीपी का शासन रहा। और 70 साल में पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस कश्मीर के युवाओं को क्या दे पाई? पत्थर और बंदूक। उन्होंने रोजगार तो नहीं दिया, उनको शिक्षा तो नहीं दी। तो फिर आज वो किस बेस पर कह रहे हैं कि हम विकास करेंगे? नहीं, आपका अगर शासन आया भी, जो कि आपका सपना है, आप तो केवल आतंकवाद फैलाओगे, आप वहां पाकिस्तान को शह दोगे, और ये अब होने वाला है नहीं। आपका सपना सपना रह जाएगा। आप देखिए गांव-गांव में विकास की बयार बह रही है, सीधा केंद्र से योजनाएं आ रही हैं, राज्यपाल के जरिए ग्राम प्रधानों को दी जा रही है। और पिछले दिनों हमारे जो वहां राज्यपाल हैं कश्मीर के अंदर, उन्होंने बहुत सारे ऐसे वहां काम शुरू किए हैं, जनता से रूबरू होना, जनता के साथ मीटिंग करना, ये मनोज सिन्हा ने जारी किया है। और मनोज सिन्हा लोगों से डायरेक्ट जुड़ रहे हैं। ये बताता है कि लोगों का विश्वास केंद्र में है और केंद्र में जो राज्यपाल के नुमाइंदे वहां राष्ट्रपति जी के बैठे हैं राज्यपाल, उनमें है। और इसलिए इनकी दाल गलने वाली है नहीं। ये 3 दल मिल जाएं, 20 दल मिल जाएं, और कांग्रेस का तो एक खुलासा हो गया है कि ये कांग्रेस का घिनौना चेहरा अब सबके सामने आया है कि अभी तक हम नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी और जो अलगाववादी दल हैं उनको कहते थे कि साहब ये देश विरोधी हैं, लेकिन कांग्रेस का मिलना ये बताता है कि कांग्रेस भी चीन के इशारे पर चलकर पाकिस्तान के लाभ की ही बात करने वाली है। इनके साथ क्यों मिली? ये जवाब कांग्रेस की sonia gandhi को देना चाहिए कि आप अलगाववादी ताकतों के साथ क्यों समझौता कर रहे हो? आप केवल सत्ता में आना आपका लक्ष्य है या देश की रक्षा आपका लक्ष्य है? ये sonia gandhi को जवाब देना पड़ेगा। लेकिन इस बात से, इस मीटिंग में और इस घोषणा पत्र में एक बात तो तय हो गई कि कांग्रेस भी देश विरोधी गतिविधियों में लिप्त रहती है। छुपे रूप में अभी तक ये अलगाववादी ताकतों के साथ थी, पहली बार इसका ये घिनौना चेहरा खुल गया है, सबके सामने मुखटा उतर गया है और कांग्रेस का भी देश विरोधी चेहरा उजागर हो गया है।